हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel art gyan kala और आर्ट नॉलेज क्लब में। देखिए, आप लोगों की ही डिमांड के अकॉर्डिंग मैं कुछ लेकर आई हूँ जो बहुत ज़रूरी था इस समय, क्योंकि टाइम आप देख रहे हैं, इलेक्शन भी जा चुके हैं और अब समय आ चुका है आपका जिसके लिए आप इंतज़ार कर रहे थे बहुत समय से। तो अ, सबसे पहले मैं सभी को रंगों भरी होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। जैसे इतने सारे कलर होली में होते हैं, वैसे ही आपके जीवन में भी भरे रहें और आपके कैरियर वाली लाइफ में भी भरे रहें। ऐसे ही रंगों से आपका जीवन खुशहाल रहे, आशा करती हूँ। और सबसे बड़ी बात है कि देखिए, आज जो मेरा टॉपिक है वो KVS है। मैंने बताया था कि KVS की वैकेंसी भी आ रही है और बहुत जल्दी आने भी वाली है, बिल्कुल क्लियर हो चुका है, क्योंकि सेम गवर्नमेंट देखिए यूपी में भी है तो यूपी से तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आएगी। तो देखिए KVS की वैकेंसी के लिए मैं कुछ लेकर आई हूँ। दूसरी चीज़ मैंने बताया था यूपी की भी आने वाली है। तैयारी अपनी पूरा एकदम रखें, तैयार तैयार अच्छे से तैयारी रखें, क्योंकि देखिए आप जानते हैं यूपी का सिलेबस, यूपी टीजीटी का ही कहूँ या फिर मैं किसी और चीज़ का भी कहूँ, सिलेबस कितना है ये आप भी जानते हैं। तो एक महीने में तो सिलेबस कवर नहीं हो पाता है और ये आपको भी पता है कि जो लोग पहले से ही तैयारी कर रहे हैं सफल वही होते हैं, क्योंकि उनको एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है जो इतने समय से तैयारी कर रहे होते हैं। जब आप एक या दो महीने तैयारी करेंगे तो उसमें आप कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं कर पाते हैं। फिर आप कितनी भी, आप देखिए मेरे ही चैनल पे देखिए मेरी कितनी सारी videos हैं जो मैंने आपको पढ़ाई हैं, तो उनमें अगर आप देखेंगे इतनी सारी videos भी आप देखेंगे, फिर कॉन्सेप्ट भी क्लियर करेंगे टॉपिक वाइज भी, तो चैप्टर भी पूरे नहीं पढ़ पाएंगे आप, ठीक है। तो वही चीज़ हो जाती है, इसलिए मैं कहती हूँ बार बार सब अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, समय आ चुका है, फिर बाद में समय नहीं मिलेगा। और मेरा नया बैच भी शुरू होने जा रहा है, एडमिशन हो चुके हैं उसमें, आप लोग अपनी एडमिशन लेके फ़ीस अपनी सबमिट कर दीजिए। होली तक फ़ीस में फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट है, उसके बाद कोई डिस्काउंट नहीं होगा। होली तक जो स्टूडेंट एडमिशन ले रहे हैं, होली के संडे तक, होली के बाद जो संडे आ रहा है उस तक, उसके बाद डिस्काउंट नहीं है, तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। और ऐप पर क्लास होती है, उसमें आपको रिकॉर्डेड क्लास भी मिल जाएगा, ठीक। चलिए ये तो हो गई बात। आप देखिए KVS से जुड़ी सूचना मैं आप लोगों के लिए क्या लेकर आई हूँ, क्योंकि KVS में KVS वैकेंसी हमें क्या पढ़ना है, आर्ट आर्ट एजुकेशन का जो उसमें पोस्ट होता है ए ई करके, ठीक। आर्ट एजुकेशन की पोस्ट होती है, इसमें कोई टीजीटी पीजीटी अलग से कुछ नहीं होता है, सीधा सीधा एक पोस्ट दे दी होती है आर्ट एजुकेशन के नाम से। इसमें मेन क्वालिफिकेशन क्या होगी, इसका क्राइटेरिया क्या होगा, इसमें आपका सिलेबस क्या होगा, एग्जाम किस तरीके से होता है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत परेशान कर सकती हैं आने वाले समय में। तो क्यों ना अभी से तैयारी कर ली जाए जब तक वैकेंसी आती है, क्योंकि वैकेंसी का हम KVS की भी इतने टाइम से वेट कर रहे थे, लगभग सिक्स मंथ हो चुका है वेट करते करते, और फाइनली वह टाइम आ चुका है, क्योंकि वैकेंसी किसी भी दिन रिलीज हो सकती है। तो देखिएगा इसके लिए सबसे ज़रूरी है पहले क्वालिफिकेशन आप लोग देख लेंगे। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? तो देखिए, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन होती है, वैसे तो फाइव इयर्स का डिप्लोमा मांगते हैं KVS के लिए इन आर्ट एजुकेशन में, ठीक? लेकिन जिन्होंने फाइव इयर्स का लिखेंगे सबसे पहले, कुल मिलाकर फाइव इयर्स का। लेकिन अगर आप उसमें देखेंगे, ऊपर लिखा होता है फाइव इयर्स का, जब आप नीचे डिटेल ओपन करते हैं, जब नोटिफिकेशन आएगा तो आप उसमें देखते हैं, उसमें लिखा होता है और और करके कुछ चीज़ें दी होती हैं, और और करके कि आपने इनमें से ये चीज़ें कर रखी हो। तो देखिए इसमें क्या क्या होना चाहिए आप लोगों के लिए। एक तो मस्ट है, जो बिल्कुल ज़रूरी चीज़ है, प्राविधिक वालों के लिए तो इसमें कोई स्थान नहीं है, तो प्राविधिक वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक। अब जिन्होंने ग्रेजुएशन की है, किसमें? आर्ट में, फर्स्टली ग्रेजुएशन किया है जिन्होंने आर्ट में, <coughs> इसके साथ ही साथ उन्होंने क्या किया है, ट्वेल्थ किया है, क्योंकि ट्वेल्थ किया होगा आर्ट में, ठीक है। मेन ग्रेजुएशन पहले आप पहले नंबर पर दिया होगा, ग्रेजुएशन जरूरी है आर्ट में, उसके साथ एमए किया है तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है, आपकी लाइन बिल्कुल क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एमए भी आर्ट में होना चाहिए, अदर सब्जेक्ट में नहीं होना चाहिए। ग्रेजुएशन भी आर्ट में होना चाहिए, अदर सब्जेक्ट में नहीं होना चाहिए। यहां पर आपको ट्वेल्थ भी आर्ट में होना चाहिए एंड नोट प्राविधिक, नोट प्राविधिक, ठीक। प्राविधिक को वह आर्ट का सब्जेक्ट नहीं मानते हैं। चलिए, क्योंकि एक तरह से अगर मैं कहूं तो प्राविधिक आर्ट का सब्जेक्ट है, नो डाउट, लेकिन हम आर्ट की बात कर रहे हैं तो अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो प्राविधिक आर्ट में नहीं आता है। ये आर्ट में तब आएगा जब हम इसमें कुछ ऐसी चीजें डाल दें, मतलब इसके साथ साथ कुछ और होना चाहिए। या तो आप थ्योरी डाल दीजिएगा, या फिर आप इसके साथ कुछ डिजाइन या कुछ तो इस तरह का क्रिएटिव डालना पड़ेगा, उसी के बाद ही ये मानते हैं कि ये जो सब्जेक्ट है ये आपका आर्ट में आ जाएगा, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। अब देखिएगा, ये जो दोनों चीजें जिसके पास है वो भी अप्लाई कर सकता है। इसके साथ साथ उसमें एक और दिया होता है आईजीडी बॉम्बे, मतलब आर्ट से कोई डिप्लोमा, आर्ट का कोई भी डिप्लोमा, दिख रहा होगा आप लोगों को लिखा हुआ, आर्ट में कोई भी डिप्लोमा, ठीक। अगर आपके पास ट्वेल्थ में आर्ट है, हाई स्कूल में भी होना चाहिए, हाई स्कूल में भी आर्ट, ट्वेल्थ, ट्वेल्थ तो जरूरी है। ट्वेल्थ में अगर आपने डिजाइन से आर्ट किया हुआ है तो आपके पास, क्योंकि देखिए कुछ लोग आर्ट करते हैं, क्वेश्चन आंसर के भी आर्ट उसमें आती है, डिज़ाइन के साथ साथ तो ये हर स्कूल की अलग अलग होता है, कौन से स्कूल ने कौन सा वाला रखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए वो तो अलग बात हो जाती है, लेकिन आर्ट सिर्फ मैं मांगूंगी, यहाँ पर मैं बोल रही हूँ सिर्फ आर्ट, नोट प्राविधिक, प्राविधिक से यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं है। सीधा सीधा ट्वेल्थ आर्ट में होना चाहिए, ग्रेजुएशन आर्ट में होना चाहिए और इसके साथ आपके पास कोई डिप्लोमा भी होना चाहिए। मतलब ये दोनों चीज जिसके पास है वो अप्लाई कर सकता है, ठीक। और फाइव इयर्स का कैसे होता है, three years graduation plus two years आपका एम ए काउंट हो जाएगा। तो फाइव इयर्स अगर ये चीजें किसी के पास है तो उसकी लाइन क्लियर है, उसको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये सब चीजें आपके पास हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।